इसके ओधर हैं विलियम सेरोईन स्चोरी के स्टार्टिंग में अरम नाम का एक लड़का होता है जो अपने कमरे में आराम से सो रहा होता है इस स्चोरी में बताया गया है कि अरम 9 साल का है और तभी उसके कमरे की खिड़की पे उसका कजन जिसका नाम है मुराड वो आता है और उसे जगा देता है उस चाइम सुभे के 4 बज रहे थे इस स्टोरी में मुराड जो है उसे अरम के लावा सभी लोग पागल मानते थे तो जब अरम उठकर अपने खिड़की से बाहर देखता है तो देखता है कि उसका कजन मुराड एक बहुती सुन्दर सफेद घोड़े पर बैठा हुआ होता है पहली बार में तो अरम कोई विश्वास ही नहीं होता और उसे लगता है कि वो सपना देख रहा है पर फिर दीरे दीरे उसे विश्वास हो जाता है फिर वो एक बार अपनी आखों को मसल कर फिर खिड़की से बाहर देखता है फिर उसे विश्वास हो जाता है कि एक्चॉल में वहाँ पर एक घोड़ा था तब ही मुराड बाहर से अमर्नियन लैंग्विज में बोलता है अमर्नियन उनके ट्राइब की लैंग्विज थी वो कहता है कि हाँ तुम सपना नहीं देख रहे हो ये एक असली घोड़ा है और अगर तुम्हें इसकी सवारी करनी है तो जल्दी से भार आ जाओ अरम तब ही हमें बताते हैं कि घोड़े की सवारी करना हमेशा से उनका सपना रहा है पर फिर वो हमें ये भी बताते हैं कि वो बहुत ज्यादा गरीब थे वो हमें बताते हैं कि सरफ वो ही नहीं बलकि उनका पूरा गाओं ही बहुत गरीब था वो गैरो गलानियन फैमिली से बिलॉंग करते थे और वो इतने गरीब थे कि उन्हें ये भी समझ नहीं आता था कि वो अपने पेट भरने के लिए भी पैसो का इंतजाम कैसे करते थे फिर अरम हमें बताते हैं कि एक टाइम पे उनकी फैमिली बहुत ज्यादा अमीर हुआ करती थी और उनकी जो फैमिली है वो अपने स्ची के लिए बहुत ज्यादा फेमस थी और वो कभी भी इस दुनिया में किसी का भी फायदा नहीं उठाते थे और कोई चोरी भी नहीं करते थे अरम उस होर्च को देखते ही समझ जाते थे कि ये मुराड का तो नहीं होसकता और उन्हें ये विश्वास होता है कि ये उसे खरीद के तो नहीं ला सकते इसने पका उसे चुराया ही है पर फिर एकदम से हो सोचते हैं कि वो ग्रैरो ग्लैनियन फैमिली से बिलॉंग करते हैं और इन इस फैमिली का कोई भी मेंबर कभी भी चोर नहीं हो सकता इस कारण से अरम बहुत ज्यादा कन्फूजन में थे एक तरफ तो वो बहुत ज्यादा खुश थे और दूसरी तरफ उन्हें डर भी लग रहा था फिर वो एकदम से मुराट से पूछते हैं क्या उनने उस घोड़े को चुराया है तब ही मुराट कहता है कि अगर तुम्हें घोड़े की सवारी करनी है तो जल्दी से बाहर आ जाओ और ये जवाब सुनके अरम को ये पक्का यकीन हो जाता है कि उसने इस घोड़े को चुराया है पर क्योंकि अरम को भी उस घोड़े की सवारी करनी थी तो वो कहते हैं कि ये घोड़े को सरफ सवारी करने के लिए चुराना चोरी नहीं कहलाती है ये चोरी तो तब जाके कहलाती जब वो उस घोड़े को बेच कर कुछ पैसे कमा लेते तब ही अरम फटा-फट तयार हो गए और अपनी खिड़की से बाहर निकल कर मुराड के पीछे घोड़े पर बैठ गए और वो सवारी के लिए निकल गए अरम का घर शहर के कुने में Walnut Avenue पर था और उनके घर के पीछे Wine Yards, Orchards और Irrigation Ditches थे और उसके बाद Country Roads जब अरम और मुराड घोड़े की सवारी कर रहे थे तो अब अरम हमें बताते हैं कि उन्हें वो बहुत अच्छा लग रहा था वो बहुत तेज जा रहे थे और जो सु वो बताते हैं कि मुराड से पहले उनके अंकल जिनका नाम है खोसरो वो पागल मने जाते थे जो उनके अंकल थे वो बहुत जल्दी इरिटेट हो जाते थे वो बहुत ज्यादे ही impatient थे उन्हें बिल्कुल भी सबर नहीं था और बहुत जल्दी घुसा करने लग जाते थे औ पर हम हमें बताते हैं कि एक बार तो उनके अंकल का बेटा जिनका नाम था अरक वो उनके पास दोड़ते हुए आया और उस चाइम उनके अंकल एक बारबर की शौप में अपनी मूचे ठीक करा रहे थे और उनके बेटे ने उनसे कहा कि उनके घर में आग लग गई है तब ह उनके अंकल खुसरो जोर से चिलाने लग जाते हैं कि इससे कोई नुकसान नहीं है इस पर ध्यान देने की कोई जर्रत नहीं है तब ही बार बार उनसे कहते हैं कि पर तुमारे घर में आग लगे तो खुसरो उस बार बार पर ही घुसा हो जाते हैं और उने भी चिला देते ह और कहते हैं कि मैंने एक बार कह दिया ना इससे कोई नुकसान नहीं है फिर आराम हमें बताते हैं कि उनके जो कजन है मुराट उनके जो पिता जी थे उनका नाम है जोरब जो बहुत ही practical इंसान थे लेकिन मुराट को उनके अंकल खोस्रोव का successor माना जाता है और फिर वो दो लाइने कहते हैं इसका मतलब है कि उनके tribe में अगर कोई किसी का बेटा है तो ज़रूरी नहीं है कि उसकी आत्मा भी उनकी जैसी ही हो और वो इसके आगे हमें बताते हैं कि उनके tribe में बहुत अजीब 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 लोग थे जिसे कुछ पागल लोग और कुछ ऐसे लोग जो सरफ खाने के लिए ही जीते थे फिर हमें अरम बताते हैं कि उन्होंने काफी देर तक घोड़े की सवारी की और मुराड तब गाना गा रहे थे फिर एकदम से मुराड ने घोड़े को रोका और अरम से उतरने के लिए का उन्होंने अरम से कहा कि तुम उतर जाओ अब मैं अकेले सवारी करना चाइबा हूं तभी अरम कहते हैं कि ये घोड़ा मुझे उसकी सवारी करने देगा तभी मुराट कहता है ये हम बाद में देखेंगे पर भूलो मत ये घोड़ा मुझे समझता है तभी अरम कहते हैं कि जैसे वो घोड़ा तुमें समझता है वैसे वो मुझे भी समझता है तबी मुराड कहता है कि तुम्हारी सेफटी इसी में है कि ऐसा ही हो तबी अरम गोड़े से उतर जाता है और मुराड गोड़े की सावारी करने के लिए तयार हो जाता है वो जोर से गोड़े को दोड़ने के लिए चिलाता है तबी वो गोड़ा अब दो पैरों पर खड़ा हो जैसे ही अरम घोडे पर बैठता है तो उसे एक अजीब सा डर लगने लग जाता है पहले तो घोड़ा आगे ही नहीं बढ़ता पर वो जैसे ही घोड़े को बाद में दो-तीन बार किक करते हैं तब एकदम से घोड़ा वापस से अपने दो पैरों पर खड़ा होता है गुराता है और दोड़ने लगता है पर इस बार वो सुखी घास के मैदानों और इरिगेशन डिचिस की जगह डिकरन हैलेबियन के वाइन यार्ड की तरफ चला जाता है और वहाँ बहुत तेजी से दोड़ने लगता है और एकदम से अरम घोड़े से गिर जाता है और घोड़ा आगे निकल जाता है तब ही मुराड दोड़ता हुआ अरम के पास आता है और कहता है कि मुझे तुमारी कोई चिंता नहीं है मुझे घोड़े की चिंता है जल्दी उठो और हमें घोड़े को ढूड़ना होगा इससे पहले की सबी लोग उठ जाएं और वो अरम को दूसरी तरफ जाने के लिए कहते हैं और मुराड खुद irrigation ditches की तरफ चले जाते हैं irrigation ditches वो छोटे-छोटे तालाब या गड़े जैसे होते हैं जिनमें पानी भरा हुआ रहता है और उन्हें खेतों की सिचाई के लिए इस्तमाल किया जाता है और आदे घंटे तक ढूड़ने के बाद मुराड को वो घोड़ा वापस मिल जाता है और एकदम से मुराड जोर से अरम को कहते हैं कि जल्दी चलो अब सभी लोग उड़ गए होंगे हमें इस घोड़े को या तो वापस करना होगा या फिर छुपाना होगा और क्योंकि मुराड की चेहरे पर बिल्कुल भी चिंता नहीं लग रही थी तभी अरम समझ गए कि वो पक्का इस घोड़े को चुपा देंगे तभी अरम मुराड से पूछते हैं कि उन्होंने इस घोड़े को कब से चुराया है और वो कब से इस पर सवारी कर रहे हैं तबी मुराट कहते हैं मैंने इस पर सवारी करना आज सुबह ही चालू किया है। तबी अरम कहते हैं क्या तुम सच बोल रहे हो। तो मुराट बहुत ही confidence के साथ कहते हैं नहीं पर कोई भी अगर हमसे ये सवाल पूछेगा तो हमें उसका यही जवाब देना है कि हम इस घोड़े की सवारी आज सुबह से कर रहे हैं। तबी वे दोनों उसे खाली पड़े वाइन यार्ड पर ले जाते हैं जो एक फार्मर का था जिसका नाम था फेटवेजियन और वहाँ पर वो घोड़े को खाने के लिए कुछ ओट्स और ड्राय अलफा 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 एक टाइप की सूखी घांस होती है। पूछते हैं कि क्या ये घोड़ा मुझे भी समझ सकता है। उनका नाम था जॉन बाइरो वो फार्मर एक एसेरियन था और क्योंकि उनके गाओं में कोई भी उनके जैसा नहीं था इसलिए वो भी उनकी भाषा जो कि अर्मेनियन है वो बोलना सीख गए थे अरम की मा ने उस फार्मर को कॉफी और सीग्रेट आफर करी तभी उस फार्मर बहुत ही दुखी होते वो उनकी मा को बताया कि उनका एक सफेद घोड़ा जो कि पिछले महीने चोरी हो गया था वो अभी तक वापस नहीं आया है और वो अभी तक नहीं समझ पा रहे हैं कि वो गायब कैसे हूँ तभी अंकल खुसरव जोर से चिलाते हैं और कहते हैं कि इ उनके पास एक घोड़ा गाड़ी है पर एक घोड़े के बिना उसका क्या काम तभी अंकल खुसरव हमेशा की तरह जोर से चिलाते हैं कि इस पर ध्यान मत दो तभी जोन बायरो कहते हैं कि मैं दस मील चल कर यहां तक आया हूँ तभी खुसरव चिलाते हैं कि जब तुमारे पास पैर हैं तो चलने में क्या दिक्कत है तभी जान बायरो कहते हैं कि अब उनके पैरों में चल चल कर दर्द होने लगा है तभी खुसरव फिर जोर से चलाते हैं इस पर ध्यान देने की कोई जरुरत नहीं फिर फार्मर जान बायरो बताते हैं कि वो इस घोड़े को 60 दे कर खरीद कर लाये थे तभी अंकल खुसरव चलाते हैं कि मुझे पैसो की कोई वैल्यू नहीं है और वो वहां से घुसे में जोर से दर्वाजा बंद करते हुए चले जाते हैं तभी अरम की मा उस फार्मर को समझाती है कि वो दिल के बुरे नहीं है और जब थोड़ी द गोड़ा एक फार्मर का है जिनका नाम है जॉन बायरो और वो आज ही सुबह हमारे घर पर आये थे और तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि ये गोड़ा तुमारे पास एक महीने से है और तभी अरम कहता है और तुम्हें मुझे प्रॉमिस करना होगा कि तुम इसे तब त गोड़े को वाइन यार्ड में चिपा देते एक दिन गोड़े की सवारी करने के बाद वो जब उस गोड़े को वाइन यार्ड की तरफ ले जा रहे थे तब उन्हें रस्ते में जॉन बाइरो मिल गए जो वापस अपने शहर जा रहे थे तब ही मुराड अरम को धीरे से कहता है कि तुम पीछे हट जाओ मुझे बात करने दो और वो जॉन बाइरो से कहता है गुड मॉर्णी पर जॉन बाइरो बहुत ध्यान से उस गोड़े की नाम है माय हार्ट तब ही जॉन बाइरो कहते हैं कि यह बहुत ही अच्छा नाम है फिर जॉन बाइरो आगे कहते हैं कि मैं कसम काकर कह सकता हूं कि यह गोड़ा वही है जो कुछ हफते पहले मेरे यहां से चोरी हो गया था फिर जॉन बाइरो उस गोड़े के मुझ को देखन मेरा ही है पर क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स अपनी होनेस्टी के लिए बहुत जाने जाते हैं तो हो सकता है कि ये गोड़ा मेरे गोड़े का एक जोड़वा हो और फिर कहते हैं कि एक आदमी को जब शक होता है तो अपने हार्ट से ज्यादा अपनी आखों पर विश्वास करता है पर क्योंकि मुझे पता है कि तुम कभी चोरी नहीं कर सकते हैं इसलिए हो सकता है ये मेरा गोड़ा नहों तभी वो बोलता है कि तुम्हारा दिन अच्छा हो तभी मुराड वापस रिपलाई में कहते हैं कि आपका भी दिन अच्छा निकले फिर अगले ही दिन सुबह अरम और मुराड उस घोड़े को वापस से जॉन बायरो के वाइन यार्ड में छोड़ कर आ जाते हैं और तभी कुछ डॉग्स उनके पीछे आने लगते हैं तभी अरम थोड़ा डर जाते हैं और मुराड से कहते हैं कि हमारे पीजे कुछ कुछ गुत्ते आ रहे हैं तभी मुराड कहता है कि डरने की कोई जरुत नहीं है वो नहीं भॉकिंगे ये डॉग्स भी मुझे समझते हैं फिर वो घोड़े को वापस छोड़ कर अपने घर की तरफ चले जाते हैं उसी दिन दोपहर के समय जौन बायरो अरम के घर आते हैं अपनी घोड़ा गाड़ी में बैट कर और अरम की मा को बताते हैं कि उनका जो घोड़ा चूरी हो गया था वो अब वापस आ गया है और ये पहले से बहुत ज्यादा ताकतवर है और मैं भगवान का शुक्रिया करता हूँ तब ही खुसरोव जोर से चिलाते हैं कि चुप रहो अब तो तुम्हारा गोड़ा वापस आ गया है ना इस पर ध्यान देने की कोई जरुरत नहीं और इसी के साथ खतम होती है ये स्टोरी अगर आगा है